नमस्कार दोस्तों, स्वागत है इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ऑस्ट्रेलिया। ओके, ज्योग्राफी ये चल रही है, हम लोग वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी दोनों कवर करेंगे। हम ऑस्ट्रेलिया भी कवर कर रहे हैं, अफ्रीका हमने कवर कर दिया है। पूरी चार वीडियो है, लगभग 35 मिनट के आसपास। उस 35 मिनट में मैंने अफ्रीका की हर एक चीज़ जो पेपर में आई है मैंने वहाँ कवर किया है, और आप उसको पढ़िए और बैक ईयर के पेपर जा कर के देखिए, सारे क्वेश्चन आप हल कर पाएंगे, ठीक है। और क्या बोलते हैं, अभी हमें साउथ अफ्रीका, अभी हमने अफ्रीका कवर किया है और हमें नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया ये कवर करने हैं। और इसके बाद हम लोग इंडियन ज्योग्राफी पे चलेंगे, ठीक है। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बहुत छोटे छोटे से वीडियो होंगे, पर इन छोटे वीडियो से आप पूरी पूरी ज्योग्राफी रिवाइज कर सकते हैं। यदि टर्म्स एंड टेक्नोलॉजी, जो टर्म्स जो होते हैं, इंपॉर्टेंट टर्म्स होते हैं, यदि वो आपसे मिस हो रहे हो तो आप बता दीजिएगा, नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं सारे टर्म्स की एक लिस्ट बना करके आपको दे दूंगा, ठीक है। तो, तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के बारे में। कुछ इम्पोर्टेंट लोकेशन हम लोग देखेंगे जो ऑस्ट्रेलिया के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होंगी, जो आपकी मेमोरी को बिल्ड करने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होगी। इससे पहले चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। कुछ स्पेशल लोकेशन मैं बता देता हूँ। तो ऑस्ट्रेलिया जो होता है, आप देख रहे होंगे मैप पे, ऑस्ट्रेलिया की जो राजधानी है वो कैनबरा है, ठीक है। ये एक महाद्वीपीय देश है, ठीक है। महाद्वीपीय देश क्यों बोलेंगे? क्योंकि ये क्या करते हैं, ये चारों ओर क्या होता है, ये देखिए, हाँ ये देखिए, ये आप देख रहे होंगे, ये वर्ल्ड मैप है कुछ, ठीक है। तो ये हमारा प्यारा भारत है और यहाँ पे मिलेगा आपको ऑस्ट्रेलिया। चारों तरफ क्या है, समुद्र से क्या है, घिरा है, इसलिए महाद्वीपीय देश है, ठीक है। और इसे प्यासी भूमि का देश भी कहते हैं, कभी-कभी छोटे शॉर्ट फॉर्म में क्वेश्चन आता है, ठीक है। इसे इसे जीवित जीवाश्म का भी देश कहते हैं, ठीक है। और क्रिकेट क्रिकेट का देश तो कहते ही हैं। अच्छा, प्यासी भूमि का देश क्यों कहते हैं? क्योंकि दो तिहाई हिस्सा जो है ये मरुस्थली है, ठीक है। दो तिहाई हिस्सा क्या है, मरुस्थली है। तो लोकेशन आपने देख ली, ठीक है। अब इसके आसपास के थोड़े से मतलब हम लोग क्या बोलते हैं, द्वीप के बारे में देखेंगे, कौन कौन से इसके आसपास द्वीप पड़ते हैं। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये चीज़ों को देखना बहुत ज़रूरी है। अब देखिए जरा, आप देख रहे होंगे कि ये चारों तरफ महाद्वीप से यानी सागरों से घिरा हुआ है। तो इस साइड जो है यानी ये एरिया क्या है हमारा पूरब पड़ता है, तो पूरब में हमें कौन सा मिल जाएगा, प्रशांत महासागर। और पश्चिम ये हमारा पड़ता है ना, यदि इंडिया के परिप्रेक्ष्य में देखें तो ये पश्चिम होगा, और पश्चिम में हमारा कौन सा हो जाएगा, हमारा हिंद महासागर हमको मिल जाएगा। कौन सा मिल जाएगा, हिंद महासागर मिल जाएगा। ओके, एक सागर और है यहाँ पर जिसे हम लोग बोलते हैं तिमोर, तिमोर सागर आपको मिलेगा। और एक सागर उसी के आसपास आप देखेंगे, थोड़ा सा नज़र मारेंगे तो आपको मिल जाएगा कोरल सागर। क्या मिल जाएगा? कोरल सागर, ठीक है। तो ये तो सागरों की बात हो गई, तिमोर हो गया, हिंद महासागर हो गया और ये हमारा प्रशांत महासागर हो गया। अच्छा, नीचे में ही एक दक्षिण सागर है, ठीक है, दक्षिण का सागर हो गया। तो सागर पूरे कवर कर, कवर कर लिए। इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, पेपर में पूछ लिया जाता है भैया कि कोई भी द्वीप दे देगा तो आप ऑस्ट्रेलिया नहीं किसी भी द्वीप के बारे में आपको ये नॉलेज होनी चाहिए कि वो कितने महासागरों से घिरा हुआ है, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखेंगे थोड़ी खाड़ियाँ हम लोग देखेंगे। तो आप जैसे देख रहे हैं ये है great bight in great Australia bight, ठीक है। यहाँ पर इसको थोड़ा सा आपको नज़र रखना है। ऊपर आप देख रहे हो कारपेंटिया की खाड़ी है, ये थोड़ा आपको नज़र रखना है, ठीक है। थोड़ा सा और क्लोज ले लेता हूँ मैं, ओके। तो कारपेंटिया खाड़ी यहाँ पर थी, ठीक है, और यहाँ पर ये हो गया। और यहाँ पर एक एनकाउंटर की खाड़ी, कौन सी है? एनकाउंटर की, एनकाउंटर की खाड़ी क्यों स्पेशल है? बिकॉज ऑफ क्योंकि जो मरे नदी है ना, रिवर, वो यहीं पे आके गिरती है, ठीक है। दिखाई नहीं पड़ेगा मैप में आपको, शायद ही कहीं मिले, पर यदि आप क्या बोलते हैं ऑनलाइन मैप देखेंगे, मैप देखने का तरीका मैंने बता रखा है, एक वीडियो बना रखा है, जाके देख लीजिएगा, सर्च मारिएगा तो हमारी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो मैप देखना वहाँ सीख लीजिएगा, क्योंकि किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करना है ना तो आपको मैप तो देखना आना ही चाहिए भाई, क्योंकि ज्योग्राफी तो एक हिस्सा रहेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एनकाउंटर खाड़ी होगी और यहाँ पर स्पेंसर की खाड़ी होगी, ठीक है। और यहाँ पर है बास जल संधि, कौन सी? बास जल संधि है जो ऑस्ट्रेलिया को तस्मानिया से अलग करता है, ठीक है। ये स्पेशल लोकेशन आपको अपने दिमाग में रखनी है ये, ठीक है, इनको छोड़ना वोड़ना नहीं है, यदि छोड़ेंगे तो काम बनेगा नहीं। यहाँ पर आप देखेंगे तो जोसेफ बोनापार्ट की खाड़ी मिल जाएगी आपको, ठीक है, ओके। और हमने बता दिया है ये हमारा जो है ग्रेट बैरियर द्वीप है या भित्ति जिसे बोले, यहाँ पर सबसे ज़्यादा प्रवाल भित्ति की कॉलोनी टाइप की आपको मिल जाएगी, ठीक है। बात समझ में आ रही है। और हम देखेंगे तो और हम एक एरिया को कवर कर लेंगे, तो ये एरिया जो होता है, इस एरिया को, इस एरिया को यदि हम थोड़ा सा इंडिकेट करें, ये वाले एरिया को, ठीक है, ये वाला एरिया नीचे तक, इसको हम लोग बोलते हैं ग्रेट डिवाइन श्रेणी। क्या बोलते हैं? ग्रेट डिवाइन श्रेणी से हम लोग बोलते हैं, ठीक है। और यहीं पर एक, एक क्या बोलते हैं पर्वत चोटी भी है, उसको हम लोग अभी डिस्कस करेंगे, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया अल्प्स भी इसी एरिया में है, यहाँ पर, यहाँ पे, ठीक है। तो ये सब बहुत सी चीज़ों को हम लोग देखने वाले हैं, इसलिए ऑस्ट्रेलिया आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब ऑस्ट्रेलिया के कुछ स्टेट्स हम लोग देख लेते हैं, कहाँ कहाँ ये बटा हुआ है, ये हमने देख लिया है, ठीक है।
ओके, अब थोड़ा स्टेट्स पे थोड़ा हम लोग नज़र मारते हैं। तो ये जो देखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट स्टेट स्टेट्स जो हैं आपको नज़र रखनी है उस पर। एक तो ये हो गया न्यू साउथ वेल्स, ये वाला एरिया। इसके नीचे ये जो आप देख रहे हैं ना ये वाला एरिया, इसको हम लोग विक्टोरिया बोलेंगे, विक्टोरिया स्टेट हो जाएगा। ये Queensland very very most important area है ये, इसको याद रखेगा। वेस्टर्न एशिया है, वेस्टर्न एशिया में बहुत सारी झीलें आपको मिलेंगी, वो मैं अगले वीडियो में डिस्कस करूंगा। यहाँ केवल आपको लोकेशन दिखा रहा हूँ जिससे आपकी क्लैरिटी थोड़ी साफ साफ हो जाए। ये साउथ ऑस्ट्रेलिया हो गया और ये नॉर्थ टेरिटरी हमारी हो गई, ठीक है। तो स्टेट थोड़ी सी याद रखें, नीचे हमारा तस्मानिया हो गया, ठीक है। लोकेशन आपको थोड़ा दिमाग में रखनी है, लोकेशन के बिना आप कुछ समझ नहीं पाएंगे कि मैं एक्चुअली बताना क्या चाहता हूँ। यहाँ पर दो एरिया और मैं बताऊंगा, एक तो हो गया एडिलेड और दूसरा हो गया पर्थ। इनको भी नज़र रखिएगा, इन पर भी आप अपना फोकस रखिएगा, क्योंकि जब मैं पढ़ाऊँगा तो इनको भी खींचूंगा मैं, ठीक है। बहुत सी चीज़ें मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। हमेशा याद रखना, किसी भी देश की जो स्थिति शुरू होती है वो हमेशा जलवायु से डिफाइन होती है, प्लस वहाँ पर कितनी नदियाँ हैं, झीलें कितनी हैं वो डिफाइन करेगा, प्लस उसके आसपास सागर कौन से वो, प्लस और क्या हम इसमें पढ़ेंगे कि हम पढ़ेंगे जनजाति यहाँ पर कौन कौन सी पाई जाती है, कौन से फल पाए जाते हैं और कौन से खनिज पाए जाते हैं, ठीक है। इन सब चीज़ों को मिला करके ही एक द्वीप को अच्छे से अंडरस्टैंड किया जा सकता है, ठीक है। और टर्मिनोलॉजी भी साथ में कुछ बताते चलूँगा, ठीक है। तो ये जो हमारा जो वीडियो है ये एक्चुअली इसी चीज़ को आइडेंटिफाई करेगा कि ऑस्ट्रेलिया को हम कहाँ कहाँ और कैसे कैसे पढ़ने वाले हों, ठीक है। तो उम्मीद है लोकेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो। जो लोकेशन मैंने बताई है उसे अपने एक सादे पेज में जा कर के डायग्राम बना लीजिएगा, ठीक है। और यदि आपके पास ऑक्सफोर्ड की क्या बोलते हैं कि मैप वाली बुक हो तो वेरी वेल होगा, आप वहाँ पर चीज़ों को इंडिकेट करिएगा, क्योंकि हम बहुत सी चीज़ें अगले वीडियो में बताने वाले हैं जो फैक्चुअल डाटा होगा, और वहाँ पर मैं स्पेसिफाई तरीके से जलवायु डिस्कस करूँगा, कौन सी नदी है वो, कितनी झीलें हैं वो, सारी चीज़ें मैं वहाँ पर स्पेसिफाई करके डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो पसंद आ रहा हो तो भाई लाइक कर देना, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही बहुत सारे वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं। अभी आप तो ये पढ़े, अभी ऑस्ट्रेलिया पढ़े, अभी नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका जब पढ़ेंगे बहुत मज़ा आएगी, ठीक है। उसके बाद हम लोग सबसे ज़्यादा मज़ा आने वाली है इंडियन ज्योग्राफी पे, क्योंकि वहीं से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनता है, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया तो छोटे मोटे जो द्वीप है, अफ्रीका से भी बहुत सारा क्वेश्चन बनता है, जब इंटरनेशनल वर्ल्ड ज्योग्राफी बात आती है तो वहाँ से भी बहुत सारा क्वेश्चन बनता है, छोटे छोटे जैसे SSC रेलवे, ये तो बहुत खतरनाक क्वेश्चन बनाते हैं यहाँ से, ठीक है। तो इसलिए भी ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही, thank you so much.